Hello guys, this is Vipin Baloni, welcome back to my channel. So इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो कि हर beginner photographer के दिमाग में कभी ना कभी ज़रूर आता है, जो कि है is it about the camera और is it about the photographer? क्या चीज़ ज़्यादा ज़रूरी है? क्या एक बेहतर Camera आपके पास होने से आप एक बेहतर Photographer बनते हो, या उसके अलावा बाकी सारी चीज़ें भी उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं जितना कि Camera? तो आज हम इस क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे डिटेल में। So stay tuned and watch the video till the end guys. So coming back to the question, is it about the camera और is it about the photographer? क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? क्या एक बेहतर Camera होने से या एक महंगा Camera होने से, कॉस्टली Camera होने से आपकी फोटोग्राफी स्किल सेट इंप्रूव हो जाएंगी, या आप एक अच्छे बेटर Photographer बन जाओगे, या और बाकी चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंस रखती हैं Camera के अलावा भी? तो अगर मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊं तो इस क्वेश्चन का कोई भी सीधा सा जवाब कभी भी नहीं हो सकता। कोई स्ट्रेट जैकेटेड फॉर्मूला या कोई स्ट्रेट जैकेटेड तरीका नहीं है इस क्वेश्चन के आंसर तक पहुंचने का। ठीक है, ये आपको अपने खुद के एक्सपीरियंस से ही पता चलेगा कि क्या चीज़ कितनी इंपॉर्टेंट है और कहाँ पे किस चीज़ की ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैंने बहुत प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स को ये कहते सुना है कि जब कभी भी कोई एमेच्योर Photographer या कोई beginner उनसे सवाल करता है कि Camera कितना इंपॉर्टेंट है, तो वो फट से जवाब दे देते हैं कि it's not about the camera, it's about the photographer, it's about the skill set. और फिर वो लोग, आप देखोगे, महंगे कैमरे यूज़ करते हैं खुद और दूसरों को कहते हैं कि it's not about the camera. और वहीं पे दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये कहते हैं कि it's all about the camera, सिर्फ Camera ही इंपॉर्टेंट है, स्किल सेट कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता। अगर आपके पास में एक महंगा Camera है, बेटर Camera है, तो आप एक अच्छे Photographer बन जाओगे। ये दोनों ही चीज़ें अपने आप में बहुत दो एक्सट्रीम्स को दिखाता है और ये दोनों चीज़ें अपने आप में बहुत अधूरी हैं। ठीक है, कोई भी एक जवाब इस चीज़ का नहीं हो सकता। अलग-अलग स्टैंड पॉइंट से जग, जब आप, जब आप देखोगे तब आपको पता चलेगा कि इस क्वेश्चन का कोई स्ट्रेट आंसर नहीं हो सकता, कोई सीधा आंसर नहीं हो सकता। अलग-अलग स्टैंड पॉइंट से अलग-अलग आंसर्स होंगे और अलग-अलग समझाने के तरीके होंगे। तो आज हम इसी क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो अगर हम बहुत बेसिक तरीके से समझने की कोशिश करें कि पहले हम Camera को समझते हैं कि Camera है क्या। किसी भी और फील्ड के जैसे फोटोग्राफी अपने आप में एक क्रिएटिव फील्ड है, ठीक है, और Camera एक टूल है। जैसे कोई भी और टूल्स होते हैं किसी काम को करने के लिए, वैसे ही जो है अपने आप में Camera जो है एक टूल है जो कि आपकी मदद करता है, हमारी मदद करता है फोटोग्राफ को क्लिक करने के लिए। Okay, so it's just a tool, ये सिर्फ एक टूल है। अब इस टूल के अलावा फोटोग्राफी स्किल सेट या टेक्निकलिटीज़ या प्रोसेस को समझना, ये सारी चीज़ें भी उतनी ही ज़रूरी हैं जितना कि Camera ज़रूरी है। तो ये नहीं हो सकता कि आपके पास में Camera अगर अच्छा है तो आप बेटर इमेजेस क्लिक कर पाओगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आपको टेक्निकलिटी की समझ है, आपको प्रोसेस के बारे में पता है, आपको पता है शूट कैसे करना है, लाइटिंग को किस तरीके से यूज़ करना है, तो एक अगर ऐसा इंसान है जिसको ये सारी चीज़ें पता है, एक प्रोफेशनल Photographer है, उसके पास में अगर एक नॉर्मल से नॉर्मल Camera भी होगा ना तो वो बेहतरीन इमेजेस क्लिक कर पाएगा। बट अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि अगर आपके पास में स्किल सेट है तो क्या एक नॉर्मल Camera होने से आप प्रोफेशनल लेवल के शूट्स कर पाओगे या उस लेवल का काम कर पाओगे? तो यहाँ पे इसका जवाब होगा नहीं। क्यों? अब समझने वाली बात यह है कि एक टूल जो है उसकी अपनी एक लिमिट होती है, ठीक है। हर टूल की, हर गियर की, हर इंस्ट्रूमेंट की अपनी एक लिमिट होती है। अगर आपका स्किल सेट अच्छा है और अगर आप एक किसी भी टूल को, किसी भी Camera को अगर आप उसके ऑप्टिमम लेवल तक यूज़ कर पा रहे हो, तो वहाँ पे समझने वाली बात यह है कि अब आप उससे ज़्यादा स्ट्रेच नहीं कर सकते उस चीज़ को। एक Camera जो है, एक गियर है, टूल है, अगर आपका स्किल सेट है, बाकी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मैं कह रहा हूँ, आप उन सब चीज़ों को छोड़ करके गियर के बारे में बात नहीं कर सकते। तो अगर आपके पास में स्किल सेट है, आपके पास में स्किल्स हैं, टेक्निकलिटी आप समझते हो, प्रोसेस आपको पता है, उसके बाद अगर आप कोई भी Camera यूज़ कर रहे हो ना, तो उस Camera को यूज़ करते जब तक जब तक आप करते रहोगे और एक बार बार उसको यूज़ जब आप करते रहोगे तो आप एक ऐसे लेवल पे पहुंच जाओगे जहाँ पे कि आप अपने गियर की लिमिट को लिमिट को क्रॉस कर जाओगे या एक एक लिमिट तक आप उसकी पहुंच जाओगे, उससे ऊपर आप उसको स्ट्रेच नहीं कर सकते। अब आपको उससे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट वो Camera या वो गियर नहीं दे सकता। तब मुझे लगता है वहाँ पे जाकर के Camera जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है बहुत ज़्यादा। वहाँ पे ये बात शुरू होनी चाहिए कि अब जो है Camera इंपॉर्टेंट है। उससे पहले तक किसी भी अगर जनरल मैं पब्लिक के बारे में बात करूँ या एक लेमैन्स पर्सपेक्टिव से बात करूँ तो गियर कभी भी इंपॉर्टेंट नहीं हो सकता। गियर या कोई इंस्ट्रूमेंट कभी भी एक प्रोफेशनल लेवल के Photographer के लिए किसी प्रोफेशनल को ओवर पावर नहीं कर सकता। गियर कभी भी नहीं। गियर सिर्फ एक टूल है जो कि एक प्रोफेशनल की हेल्प करता है किसी भी काम को बेटर तरीके से करने के लिए या किसी भी काम को करने के लिए, फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो हर टूल की अपनी एक लिमिट होती है। उस लिमिट के बाद जैसा मैंने कहा, आप उससे ज़्यादा फर्दर उसको स्ट्रेच नहीं कर सकते। वहाँ पे आपको प्रोफेशनल Camera की तरफ जाना पड़ेगा, महंगे कैमरास की तरफ जाना पड़ेगा, या आपके पास में फॉर एग्जांपल अगर आप इस लेवल पे पहुंच गए हो कि आप एक Camera को पूरे तरीके से यूज़ कर पा रहे हो उसके ऑप्टिमम पे, या बहुत टाइम तक जब आप प्रैक्टिस करते हो या बहुत टाइम तक आप फोटोग्राफी करते हो, और फिर अगर आप एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच गए हो जहाँ पे कि अब आपके पास में कमर्शियल शूट्स आने लगे हैं और आपको प्रोफेशनली शूट करना है, किसी क्लाइंट के लिए काम करना है, या आपको अपनी फोटोग्राफी को बेचना है लेट से, ठीक है, you need to sell your work, वहाँ पे गियर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वहाँ पे जब आपको क्लाइंट्स पे कर रहे हैं काम के लिए, ठीक है, या आप कमर्शियल फोटोग्राफी कर रहे हो, प्रोफेशनल लेवल की फोटोग्राफी कर रहे हो या हाई एंड फैशन शूट कर रहे हो, वहाँ पे गियर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तब जाकर के गियर की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। जब आप अपने स्किल सेट से एक टूल को पहले ही ओवर पावर कर चुके हो या उसको जो है ना उसकी लिमिट को क्रॉस कर चुके हो, तब जाकर के गियर बहुत इंपॉर्टेंस हो जाता है, इंपॉर्टेंट रखता है, इंपॉर्टेंस रखता है या इंपॉर्टेंट हो जाता है। उससे पहले तक गियर की बात करना अपने आप में बहुत ही, मैं कहूँगा, बेवकूफ़ी वाली बात है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई प्रोफेशनल Photographer है और वो एक हाई एंड Camera अगर यूज़ कर रहा है, तो ये कह देना कि जस्ट because उसके पास में महंगा Camera है तभी उसकी इमेजेस जो है ना अच्छी आ रही हैं, ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है। अगर कोई Photographer बेटर इमेजेस क्लिक कर पा रहा है तो वो सिर्फ Camera की वजह से नहीं क्लिक कर पा रहा है। ऑफकोर्स उसके पास में एक बेटर Camera है, वो एक टूल, एक अच्छा इंस्ट्रूमेंट उसके पास में है, बट उसके साथ साथ उसके पास पे वो नेसेसरी स्किल्स भी हैं, उसको टेक्निकलिटी के बारे में भी पता है, उसको काम करना आता है, तब जाकर के उस गियर को वो बेटर तरीके से यूज़ कर पा रहा है अपनी स्किल सेट के थ्रू बेटर रिजल्ट्स देने के लिए, ठीक है। और यहीं पे अगर आप किसी ऐसे इंसान को देखो जो कि beginner photographer है या सिर्फ स्टार्ट कर रहा है, उसके पास में अगर आप एक बहुत ही फुली प्रोफेशनल लेवल का Camera भी अगर आप उसके हाथ में दे दोगे ना, तो वो मीडियोकर काम ही कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसका, उसकी टेक्निकल जो जानकारी है अभी वो उतनी नहीं बढ़ी है, उसके पास में वो स्किल सेट नहीं है, तो वो बेटर Camera होने के बावजूद भी उस Camera को उसके ऑप्टिमम पे यूज़ नहीं कर पाएगा, उस Camera को उसके ऑप्टिमम पे वो यूज़ नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके पास में वो नेसेसरी स्किल सेट अभी मेंटेन, मतलब उसके पास में वो नेसेसरी स्किल सेट जो है अभी उसने तैयार नहीं किया है, अभी उसको उतनी जानकारी नहीं है, इन्फॉर्मेशन नहीं है, नॉलेज नहीं है, प्रोसेस के बारे में जानकारी नहीं है, तो वो उस महंगे कैमरे को भी अच्छे तरीके से यूज़ नहीं कर पाएगा, हैंडल नहीं कर पाएगा। वहीं एक प्रोफेशनल लेवल का अगर Photographer है, वो एक नॉर्मल Camera को भी अगर यूज़ करता है तो जैसा मैंने पहले कहा वो बेटर इमेजेस क्लिक कर पाएगा। बट अब ऐसा नहीं है कि एक प्रोफेशनल लेवल का Photographer अपने किसी प्रोफेशनल काम के लिए जा रहा है या बहुत हाई एंड कमर्शियल शूट कर रहा है तो भी वो एक एंट्री लेवल डीएसएलआर Camera लेकर के चला जाएगा और शूट करने लग जाएगा, ये नहीं हो पाएगा। क्योंकि जैसा मैंने बोला, Camera की टूल की अपनी एक लिमिट है, उससे ज़्यादा वो नहीं उसको स्ट्रेच कर सकता, उससे ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स वो नहीं क्रिएट कर पाएगा उस जो है नॉर्मल Camera से। और जब क्लाइंट आपको पे कर रहे हैं और प्रोफेशनल काम आप कर रहे हो, वहाँ पे जैसा मैंने पहले बताया गियर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ पे।
तो ये एक कॉम्बिनेशन होता है एक अच्छे टूल का प्लस अच्छी स्किल सेट का, ये कॉम्बिनेशन मिल करके बेटर फोटोग्राफी बनाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूसरी एनालॉजी से समझाने की कोशिश करूं तो अगर आप कहते हो कि कार कौन सी अच्छी है, ठीक है, फरारी ज़्यादा अच्छी है या एक नॉर्मल जो है for example Tata Nano, Santro या कोई भी ऑल्टो नॉर्मल लेवल की कोई कार की अगर हम बात करते हैं, तो अगर आप इन, इनके बीच में कंपेयर करोगे कि फरारी अच्छी है या नॉर्मल एक कार अच्छी है, तो इसका कोई क्लियर कट जवाब आपको नहीं दे, दे सकता या इसका कोई क्लियर कट जवाब नहीं है, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी सिचुएशन में हो, किस तरीके से आपको उस पर्टिकुलर गाड़ी को यूज़ करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको रेसिंग में उस गाड़ी को उतारना है, रेसिंग एरिना में अगर आपको गाड़ी को उतारना है, <clears throat> तो ऑफकोर्स वहाँ पे फरारी जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो बेटर काम करेगी क्योंकि वो उस काम के लिए बनी है। और वहीं अगर आपको फॉर एग्जांपल चांदनी चौक में अगर आपको गाड़ी को लेकर के जाना है तो वहाँ पे फरारी अपने ऑप्टिमम पे काम नहीं कर पाएगी, वहाँ पे एक नॉर्मल गाड़ी ही आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से आपकी हेल्प कर पाएगी। तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि एक चीज़ दूसरी चीज़ से बेटर हो जाती है या एक चीज़ दूसरी से ख़राब हो जाती है। सिचुएशन पे डिपेंड करता है, आपके काम पे डिपेंड करता है, आपके स्किल सेट पे डिपेंड करता है और आप किस जगह पे उसको यूज़ कर रहे हो उस पे डिपेंड करता है कि कौन सा टूल जो है आपकी किस लेवल तक मदद कर सकता है। सेम चीज़ फोटोग्राफी में है, सेम चीज़ कैमरा के साथ में है। अगर आप एक प्रोफेशनल लेवल पे काम कर रहे हो और हाईली प्रोफेशनल शूट अगर आप कर रहे हो, हाई एंड शूट कर रहे हो, वहाँ पे गियर इंपॉर्टेंट है। बट गियर के अलावा अगर आपके पास में गियर है लेकिन स्किल सेट नहीं है तो आप वो डिज़ायर्ड रिजल्ट नहीं दे पाओगे। वहीं दूसरी तरफ अगर आप स्टार्ट कर रहे हो और अगर आपको किसी ने बेटर कैमरा दे भी दिया फॉर एग्जांपल, या आपके पास में पैसा है आपने खरीद लिया, बट आपके पास में वो स्किल सेट आपने अगर नहीं आ, अपने अंदर बनाया है या आपने डेवलप नहीं किया है तो आप एक अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाओगे। तो कैमरा भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि स्किल सेट ज़रूरी है। तो Photographer की स्किल्स भी ज़रूरी हैं और कैमरा भी उतना ही ज़रूरी है, ठीक है। तो ऐसा है फोटोग्राफी के साथ में, ठीक है। अगर मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊं तो जब मैं एक normal entry level camera use करता था तब मुझे लगता था कि यार अगर मेरे पास में एक हाई एंड प्रोफेशनल कैमरा होगा, full frame camera होगा तो मैं बेटर इमेजेस क्लिक कर पाऊंगा, ठीक है। बट वहाँ पे उस टाइम पे मैं ये चीज़ भूल रहा था कि जो मुझे फ्रीडम मिल रही है इस एंट्री लेवल कैमरा के साथ में इसको यूज़ करते हुए, वो मुझे एक फुल फ्रेम या हैवी ड्यूटी कैमरा के साथ में नहीं मिल पाएगी। क्यों? क्योंकि उस गियर के साथ में मुझे उतनी ही ज़्यादा जो है ना, उतना ही ज़्यादा रिस्क भी बढ़ेगा, उतना ही ज़्यादा उसका ध्यान भी रखना पड़ेगा।
उस टाइम पे पहले जब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, जब मैं एंट्री लेवल Camera यूज़ करता था, मैं बहुत फ्रीली फोटोग्राफी कर पाता था, हर जगह जाता था Camera को लेकर के, कोई डर नहीं लगता था। बट अब जब मैं देखता हूँ, जब मेरे पास में प्रोफेशनल लेवल के कैमराज हैं और मैं हाई एंड कैमराज यूज़ करता हूँ अपने शूट्स के लिए, तब मैं देखता हूँ कि मैं अपने नॉर्मल काम के लिए, या मुझे फॉर एग्जांपल ट्रैवलिंग का बहुत शौक है, मुझे ट्रैवलिंग करना अच्छा लगता है और ट्रैवल फोटोग्राफी करना अच्छा लगता है, स्ट्रीट फोटोग्राफी करना अच्छा लगता है, वहाँ पे मैं अपना वो हाई एंड Camera लेकर के हर जगह नहीं घूम पाऊंगा। तो अब हो क्या रहा है कि मेरी क्रिएटिव प्रोसेस के बीच में जो गियर है वो एक हिंड्रेंस क्रिएट कर रहा है, वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो मैं हमेशा इस चीज़ पे जोर देता हूँ कि आपकी क्रिएटिविटी में या आपकी प्रोसेस में कभी भी आपका टूल या आपके इंस्ट्रूमेंट हिंड्रेंस नहीं क्रिएट करे। अगर वो हिंड्रेंस क्रिएट कर रहे हैं, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, तो आपकी क्रिएटिविटी सफ़र करेगी, आप काम बेटर तरीके से नहीं कर पाओगे, ज़्यादा फ्रीली आप काम नहीं कर पाओगे। तो अलग अलग सिचुएशंस में, अलग अलग सिनेरियोज में ये चीज़ हमें देखनी पड़ती है कि क्या चीज़ कहाँ पे हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंस जो है रखती है और क्या चीज़ हमें कितना ज़्यादा हेल्प कर पा रही है एक पर्टिकुलर सिचुएशन में। आज के टाइम पे मतलब मेरे पास में प्रोफेशनल Camera है, full frame cameras मैं यूज़ करता हूँ, बट फिर भी मेजॉरिटी ऑफ शूट्स मैं अगर स्ट्रीट फोटोग्राफी कर रहा हूँ या मैं कहीं पे ट्रैवलिंग करने गया हूँ, मुझे वहाँ पे अगर इमेजेस क्लिक करनी है, तो मैं आज भी अपना ये जिससे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अपना मोबाइल फ़ोन को मैं यूज़ करता हूँ इमेजेस को क्रिएट करने के लिए, फोटोग्राफ्स को क्रिएट करने के लिए। तो मैं अपना वो Camera जो मेन मेरा Camera है मैं उसको यूज़ नहीं करता। क्यों नहीं करता? उसका रीज़न ही यही है कि वो क्रिएटिविटी के बीच में या उस प्रोसेस के बीच में वो जो वो जो इंस्ट्रूमेंट है वो हिंड्रेंस क्रिएट करता है, उसको संभालना उतना ही मुश्किल है, उसका उसका जो है ना उसका टेक केयर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। और जब मैं Camera के बारे में ज़्यादा सोचता रहूँगा तो मैं इमेजेस अच्छे तरीके से क्लिक नहीं कर पाऊँगा, उतना फ्रीली नहीं कर पाऊँगा। ठीक है, तो अब फॉर एग्जांपल मैं अभी अगर ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तो मेरे पास में Camera है, मैं Camera से शूट कर सकता हूँ, बट मुझे पता है कि मैं वीडियो जस्ट मैंने स्टार्ट किया है शूट करना, अब यहाँ पे इतना अगर मैं प्रोडक्शन कॉस्ट को बढ़ा देता हूँ, Camera यूज़ करता हूँ, फिर उसी तरीके की मुझे लाइट्स यूज़ करनी पड़ेंगी, तो वो अननेसेसरी है इस टाइम पे। और दूसरी तरफ मैं अगर मोबाइल फ़ोन से शूट कर रहा हूँ तो मेरा काम हो रहा है, ठीक है। तो it's about the process. अगर आपका काम हो रहा है और अगर आप एक नॉर्मल टूल को उसके बेटर मतलब ऑप्टिमल लेवल पे अगर उसको यूज़ कर पा रहे हो तो वो बेटर तरीका है चीज़ों को करने का। और काम करते करते जब आपकी प्रोसेस इतनी अच्छी हो जाती है, जब आपकी टेक्निकल जानकारी इतनी अच्छी हो जाती है कि आपको प्रोसेस के बारे में पता लगता है कि हाँ काम किस तरीके से होगा, उसके बाद में टूल को यूज़ करने का ज़्यादा मज़ा है, एक बेटर टूल को यूज़ करने का ज़्यादा मज़ा है कि फिर आप एक अच्छे टूल से भी बेटर काम कर पाओगे, क्योंकि अब आपको पता है कि हाँ एक नॉर्मल टूल की लिमिटेशन कहाँ पे है और कहाँ पे एक अपग्रेडेड टूल आपको ज़्यादा बेहतर काम करने में हेल्प कर सकता है। तो मैं इस तरीके से सोचता हूँ और ये मेरा टेक है कैमरास के ऊपर कि जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं कि कैमरा या Photographer, तो मेरा ये जवाब है कि कैमरा भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि Photographer की स्किल सेट ज़रूरी है। बट अगर आप एक एमेच्योर लेवल पे फोटोग्राफी कर रहे हो या एक जनरल लेमैन्स के पर्सपेक्टिव से अगर मैं आपको बताऊं, अगर आप फोटोग्राफी कर रहे हो या जस्ट आप अगर, अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, तो वहाँ पे गियर के बारे में सोचना आपकी क्रिएटिविटी जो है ना वहाँ पे सफ़र करेगी। अगर आप सिर्फ गियर के बारे में सोचते रहोगे, सिर्फ कैमरा के बारे में सोचते रहोगे। अगर आप स्टार्ट कर रहे हो फोटोग्राफी करना तो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्किल सेट को सीखना, नॉलेज गेन करना और प्रोसेस के बारे में समझना कि एक्चुअली में फोटोग्राफी होती क्या है, किस तरीके से होती है। जब आप इसको समझ लोगे तो अपने आप ही काम करते करते आप एक ऐसे लेवल पे पहुंच जाओगे कि हाँ, अब आपको खुद पता चल जाएगा कि हाँ, अब मुझे एक बेटर गियर की ज़रूरत है बेटर रिजल्ट्स को देने के लिए। वहाँ पे मैं कहूँगा कि गियर को अपग्रेड करना <coughs> सॉरी या कैमरा के बारे में सोचना तब जो है ठीक है, वहाँ पे आप सोच सकते हो, वहाँ पे आप उसके बारे में काम कर सकते हो उस चीज़ के ऊपर। उससे पहले सिर्फ गियर के बारे में सोचना मुझे लगता है कि बेवकूफ़ी है और वो चीज़ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपकी क्रिएटिविटी सफ़र करेगी, आपका काम सफ़र करेगा। तो ये थी मेरी अंडरस्टैंडिंग इस क्वेश्चन को लेकर के और ये था मेरा टेक इस क्वेश्चन के ऊपर कि is it just about the camera और is it about the photographer, क्या चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये मेरा टेक है। बाकी आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो अगर मेरे, मुझसे कोई पॉइंट्स ऐसे छूट गए हों जो कि आप शेयर करना चाहते हो तो you can share it in the comments below. बाकी इस वीडियो के बारे में कुछ भी अगर आपको बोलना हो, कोई फीडबैक देना हो तो कमेंट सेक्शन में जा कर के अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। बाकी I hope you enjoyed the video और आपकी कुछ हेल्प हुई होगी, आपको कुछ समझने में हेल्प हुई होगी। So that's it from the video. I will meet you in my next video. तब तक take care, have fun and stay safe guys. Bye bye, take care.